नमस्कार दोस्तों, इंडियन ट्रेल ओनलाइन में आपका स्वागत है अगर आपके पास यात्रा के दोरान ट्रेन का टिकट नहीं है तो फिर आपको ये सफर काफी मुश्किल बड़ा होने वाड़ा है ऐसे में आपने कभी सोचा है कि क्या हो अगर आपकी ट्रेन का टिकट ठीक हो जाए भारतिय रेलवे हमें काफी सुविधाएं देती है समय के साथ-साथ ये सुविधाएं और भी ज्यादा बढ़ती जाती है और अधुनिक होती है चाहे एसी हो या फिर खाने पीने के विस्ता इन सारी सुविधाओं का अनुभाव करने के लिए आपको रेलवे का टिकट लेना होता है लेकिन अगर आपके पास टिकट नहीं है तो फिर आपका ये सफर काफी मुश्किल वरा हो जाएगा ऐसे में कभी आपने सोचा है कि अगर आप बिना टिकट के जा रहे हैं ट्रेन के अंदर या आपका ट्रेन का टिकट खो जाता है ऐसी स्थित्थी में आप क्या करेंगे या फिर आपको ट्रेन से बाहर कर दिया जाएगा या आपको जुर्माना दिया जाएगा आज हम आपको इसके बारे में सब बताएंगे दोस्तो सबसे पहले ये जान ले कि टिकट गुम होने से कोई ज़्यादा नुक्षान नहीं है आप इसके बाद भी ट्रेन में असानी से सफर कर शकते हैं माली जीए कि अगर रेलवे में सफर कर रहे हैं और इसी बीच आपका यात्रा का टिकट गुम हो जाता है तो आप टीटी से जाकर मिले और उनको सारी बाते बताएं इसके बाद टीटी आपको एक नया टिकट जारी करेगा आपके जानकारी के लिए बता दें ये रेलवे का ही नियम है अगर आपका टिकट खो जाता है तो आपको नया टिकट टीटी बना कर देगा इसके लिए आपको रेलवे को पचास रुपे जरुमाना साथ में जाना होगा बता दें कि अगर आप बिना टिकट सफर करने के कोशिश करेंगे तो आपको 50 रुपे नहीं बलकि रेलवे के नियम के हिसाब से 10 गुणा जुर्माना देना पड़ेगा इसलिए अच्या यही रहेगा अगर आप यात्रा के दोरान आपका टिकट खो जाता है तो आप इसकी सुचना फोरन टीटी को दें और उसे टिकट गुम होने की जानकारी दे ताकि टीटी आपको नया टिकट बना कर दें और आगे का सफर में आपको कोई प्रेशानी नहीं हो आपको ये भी पता होना चाहिए कि नया टिकट बनवाते समय अगर आपने स्टेशन चेंज करना है यानि आप डिल्ली से चंदिगड जा रहे हैं और आपको दो स्टेशन आगे जाना है तो आपको टीटी आगे का भी टिकट बना कर दे सकता है उसका आपने चार्ज देना होगा अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छा लगया तो इसे सेर और लाइक जरूर करें नमस्कार